Hello friends, I welcome you all to this channel. तो दोस्तों, जैसे कि हम रिवीजन सीरीज़ कर रहे हैं और prelims जो JKAS के prelims है उसका आज हम फाइनल रिवीजन लेक्चर्स लेके आ गए हैं दोस्तों, जिसमें कि हम इकोनॉमी के current affairs करेंगे। काफ़ी सारे स्टूडेंट्स बोल रहे थे कि आप इकोनॉमी के current affairs करवा दो, तो आज हम फाइनल लेक्चर लेके आ गए हैं दोस्तों। ये जो करंट अफेयर हैं पास्ट वन ईयर में न्यूज़ में थे, तो इनका इंपॉर्टेंट हो जाता है कि आप एक बार इनको गो थ्रू कर लो। तो दोस्तों, आपको पता होगा कि कल के आपके एडमिट कार्ड भी आ चुके हैं पीएससी के। I hope आपने डाउनलोड करके देख लिया होगा आपका सेंटर कहाँ पे है। एंड I wish आप सबका हो जाए दोस्तों प्रीलिम, जिसने मेहनत की है, जिसने हार्ड वर्क किया है दोस्तों, इसके लिए I wish all of you very best. अच्छे से देना पेपर और सी सेट पे भी दोस्तों थोड़ा सा ध्यान रखना। अभी लास्ट के दो तीन दिन अगर हो सके तो थोड़ा टाइम आप सी सेट को भी दो, ठीक है। तो चलो दोस्तों, ये हमारा फाइनल लेक्चर होगा, इसके बाद हम एग्ज़ाम के बाद ही कुछ डिस्कस करेंगे। एंड I hope कि आप सबका अच्छा जाए पेपर, ठीक है जी। तो चलिए दोस्तों, इसकी मैं पीडीएफ उसमें टेलीग्राम में डाल दूंगा, आप वहाँ से डाउनलोड कर लेना। And I again wish you all the very best. तो दोस्तों, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करो, लाइक करो, शेयर पक्का करो और नीचे कमेंट भी करना, ठीक है। कैसे लगी आपको हमारी रिवीजन सीरीज़, क्या हमारे एफर्ट यूज़फुल हुए आपके लिए कि नहीं, ठीक है दोस्तों। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और फर्स्ट is दोस्तों पीएलआई स्कीम। पीएलआई स्कीम दोस्तों काफ़ी सारे न्यूज़ में है। इस ये जो स्कीम थी 2020 में लॉन्च की गई थी। पर्पस क्या था इसका दोस्तों, डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरिंग कैपेबिलिटी को इसको इम्प्रूव करना, हाई करना, इंपोर्ट सब्सटीट्यूशन को, इंपोर्ट को कम करना और एम्प्लॉयमेंट जनरेशन करना। दोस्तों जैसे कि आपको पता होगा, इंडिया गवर्नमेंट ऑफ इंडिया काफ़ी सारे इंसेंटिव्स वगैरह लेके आती है। जैसे कि अगर किसी कंपनी को गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने बोला था कि आप यहाँ पे आओ, हम आपको मैन पावर देंगे, लैंड देंगे, टैक्स इंसेंटिव वगैरह देंगे, तो दोस्तों वो ज़्यादा सक्सेसफुल नहीं हुआ था। तो इस उसी को टैकल करने के लिए अभी फ्रेंड दोस्तों ये ना हमारी गवर्नमेंट स्कीम लेके आई थी, पीएलआई स्कीम, जिसको कहते हैं प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव स्कीम। यानी कि एक कंपनी को बोला जाएगा कि आप यहाँ पे प्रोडक्शन करो या इन्वेस्टमेंट करो कुछ भी, अगर आप जितनी इन्वेस्टमेंट करोगे आप उसी के अकॉर्डिंग अगर हम आपको सब्सिडी देंगे। सपोज अगर आपने 100 करोड़ या 200 करोड़ का अगर हमने इस साल का टारगेट रखा है, 200 करोड़ की आपको प्रोडक्शन करनी है या इन्वेस्टमेंट करनी है, तो 200 करोड़ में से गवर्नमेंट ऑफ इंडिया बोलेगी हम 50 करोड़ आपको सब्सिडी देंगे, यानी कि 50 crore we will pay you back. तो ठीक है, तो इससे क्या होगा दोस्तों, इससे एम्प्लॉयमेंट भी जनरेट होगी और कंपनीज को इंसेंटिव मिलेगा। क्योंकि कई बार कंपनियाँ, कंपनीज वगैरह क्या करती हैं कि उनका शायद नहीं मन होता है करने का, बट इससे क्या एक, एक टाइप का जब आप टारगेट सेट करते हो तो एक तो प्रोडक्शन भी बढ़ेगी और उससे दूसरा फ़ायदा भी होगा, ठीक है दोस्तों। तो ये स्कीम थी 2020 में आई थी, ठीक है दोस्तों। जो इंसेंटिव होते हैं वो calculate, they are calculated on the base of incremental sale, यानी कि इंक्रीमेंटल सेल हर साल का टारगेट दिया जाता है, इस साल इतना अचीव करना है, अगले साल इतना, अगले साल इतना। तो अगर उस टारगेट को आप अचीव कर लेते हो फिर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया आपको सब्सिडी प्रोवाइड करता है, ठीक है। इंक्रीमेंटल सेल्स पे कितनी सब्सिडी होती है दोस्तों, एक वन परसेंट से लेकर बीस परसेंट तक हो सकती है। एक परसेंट किसके इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए और बीस परसेंट किसके होते हैं दोस्तों, एपीआई यानी कि एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट्स, ठीक है।
for the bulk drugs. दोस्तों मिनिमम इन्वेस्टमेंट कितनी रखी है? अगर एमएसएमई ने इन्वेस्टमेंट करनी है तो इसकी 10 करोड़ रखी है, और अगर दूसरों ने करनी है तो हज़ार सौ करोड़ रुपए, ठीक है। दोस्तों अगर एक बार जो इन्वेस्टर इस पर क्वालिफाई हो जाता है उसको 20 टाइम तक उसके इन्वेस्टमेंट का जो अमाउंट है वो तक मिल सकता है। ओके, चलिए दोस्तों पहले तो सिर्फ ये सेमीकंडक्टर वगैरह के लिए ही आई थी, एक्टिव, अ, इलेक्ट्रॉनिक्स प्रोडक्शन के लिए, लेकिन धीरे धीरे जैसे कि हमको फ़ायदा चला ना, इसका मतलब फ़ायदा पता चला, ये सक्सेसफुल होने लग पड़ी, फिर हमने इसको दूसरे सेक्टर में भी अनाउंस कर दिया था। अभी करंटली दोस्तों ये इन सेक्टर में पीएलआई स्कीम एप्लीकेबल है, जैसे ऑटो कंपोनेंट्स हो गए, automobile, aviation, chemicals, electronic system, medical devices, metals and mining, pharmaceuticals, renewable energy, telecom, textiles, white goods, advance chemistry, cell batteries. ठीक है दोस्तों, चलिए नेक्स्ट दोस्तों सोवरन गोल्ड बॉन्ड, ये जो स्कीम थी 2015 में इंट्रोड्यूस की थी गवर्नमेंट ने। ठीक है दोस्तों, क्यों इंट्रोड्यूस की थी? ताकि इंडिया का जो गोल्ड के ऊपर डिपेंडेंस है वो कम हो सके। की फीचर्स क्या हैं दोस्तों? दोस्तों इस स्कीम को आरबीआई, अ, इशू करता है, यानी कि सोवरन गोल्ड बॉन्ड्स को आरबीआई इशू करता है on the behalf of the government of India. जो बॉन्ड्स कौन ले सकते हैं दोस्तों? सिर्फ इंडियन एंटिटीज़ ले सकती हैं, जैसे कि इंडिविजुअल्स हो गए, हिंदू अनडिवाइडेड फैमिलीज हो गए, ट्रस्ट हो गए, यूनिवर्सिटीज़ हो गए, चैरिटेबल इंस्टीट्यूशन हो गए। ठीक है, सिर्फ रेसिडेंट इंडियन एंटिटीज़, बाहर का कोई नहीं ले सकता है सोवरन गोल्ड बॉन्ड्स को। कितनी डिनोमिनेशन तक ले सकते हैं दोस्तों? मिनिमम यूनिट 1 ग्राम है, 8 साल के लिए लेंगे और 5 साल के साथ आपका एग्जिट ऑप्शन मिलेगा, यानी कि 5 साल के बाद आप इसको एग्जिट कर सकते हो। मिनिमम इन्वेस्टमेंट लिमिट कितनी है दोस्तों? 1 ग्राम गोल्ड, और मैक्सिमम कितनी ले सकते हो? 4 के जी एक इंडिविजुअल ले सकता है, 4 के जी हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली और 20 के जी तक ट्रस्ट ले सकते हैं। ठीक है, और अगर कल को अगर आपको लोन वगैरह चाहिए होगा दोस्तों तो बॉन्ड्स को आप कोलेट्रल के कोलेट्रल भी रख, रख सकते हो। ठीक है, और लोन वगैरह ले सकते हो। ठीक है, चलिए नेक्स्ट दोस्तों आगे आ गया एम्प्लॉय पेंशन स्कीम। दोस्तों ये सोशल सिक्योरिटी स्कीम है which was launch in the 1995। ठीक है, इंप्लीमेंटिंग एजेंसी कौन है दोस्तों? EPFO। EPFO stand for employee provident fund organisation. Purpose क्या है दोस्तों इसका? जो गवर्नमेंट सेक्टर में जो जॉब करते हैं ना, ऑर्गेनाइज्ड सेक्टर में, जब उनकी एज 58 ईयर्स होती है तो उनको रिटायर होना पड़ता है। तो रिटायरमेंट के टाइम जो पेंशन का प्रोविजन होता है ना दोस्तों, तो वो इस स्कीम के अंदर मिलता है। ठीक है, एम्प्लॉय पेंशन स्कीम के अंदर दोस्तों इस स्कीम में क्या है, जो एम्प्लॉयर और एम्प्लॉय दोनों ही अपनी सैलरी का 12% वो मतलब डिडक्ट करते हैं। इसमें क्या होगा, basic wages plus DA to employee provident fund scheme. इस स्कीम के अंदर वो अपना 12% देते हैं। ईपीएफ स्कीम दोस्तों मैंडेटरी है किन के लिए, जिनकी वेज 15,000 पर मंथ है। ठीक है, 15,000 पर मंथ है तक है ना जिनकी वेज, उनके लिए मैंडेटरी है। बाकी जो इसके ऊपर हैं वो भी, अ, ले सकते हैं, but with the prior consent of the provident fund commissioner. ठीक है जी दोस्तों जो एम्प्लॉयर होते हैं बारह परसेंट में से eight point thirty three percent होता है वो ईपीएस की तरफ जाता है। देखिए जैसे बारह परसेंट है ना, एट पॉइंट थर्टी थ्री चला जाएगा ईपीएस की तरफ, और बाकी जो बचा फोर पॉइंट थ्री पॉइंट जितना भी सिक्स सेवन वो चला जाएगा दोस्तों ईपीएफ की तरफ, ठीक है। तो जब आप रिटायरमेंट होंगे ईपीएफ स्कीम के अंदर आपको एक एन्युटी मिलती है, यानी कि एक लमसम कुछ अमाउंट मिलेगा, टेन लाख ट्वेंटी लाख थर्टी लाख जितना भी होगा, और ईपीएस के अंदर से थ्रू आपको एक वो इनकम मिलेगी, ठीक है, सैलरी मतलब पेंशन वगैरह जो मिलती है, ठीक है। सेंट्रल गवर्नमेंट भी कंट्रीब्यूट करती है दोस्तों one point sixteen percent of the monthly salary, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, डिजिटल बैंकिंग यूनिट। दोस्तों एक स्पेशलाइज्ड यूनिट होती हैं जिनका एक मिनिमम डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर होता है। क्या पर्पस करने के लिए दोस्तों, ताकि ये जो बैंक जैसी जो गुड्स हैं ना, जो प्रोडक्ट्स हैं, वो सर्विसेज हैं, वो डिलीवर कर सकें। कौन? डिजिटल बैंकिंग यूनिट, ठीक है। दोस्तों सर्विसेज क्या होती हैं, जैसे कि बैंक अकाउंट हो गए अंडर वेरियस की करंट अकाउंट हो गए, fixed deposit, recurring deposit account, digital kits for customer, mobile banking, internet banking, debit card, credit card, mass transit system card, digital kits for merchants, UPI, QR card, Bhim Aadhaar, point of sale. ये सारे के सारे सर्विसेज जो कि हमको बैंक प्रोवाइड करता है, डिजिटल बैंकिंग यूनिट प्रोवाइड करती है, क्योंकि इसके पास ऐसा इंफ्रास्ट्रक्चर होता है जिसकी वजह से जो बैंक के रिलेटेड जो भी काम है ना वो हमको ये प्रोवाइड कर सकती है, ठीक है दोस्तों। ये जॉइंट इनिशिएटिव है आरबीआई का और इंडियन बैंक्स एसोसिएशन का और पार्टिसिपेटिंग बैंक्स का। दोस्तों पीएम ने अभी 75 डिजिटल बैंकिंग यूनिट्स को डेडिकेट किया था टू द नेशन, और ये अनाउंस कब की गई थी? दो हज़ार बाईस तेईस के बजट में अनाउंस की गई थी जिस डिजिटल बैंकिंग यूनिट, ठीक है। और इनको एक बैंकिंग आउटलेट की तरह ट्रीट किया जाता है, किसको? डिजिटल बैंकिंग यूनिट्स को। चलिए नेक्स्ट आगे आ गया दोस्तों emergency credit line guarantee scheme. दोस्तों ये 2020 में लॉन्च की गई थी as part of the centre's Atmanirbhar package in Covid due of the in response to the Covid nineteen crisis. जो कोविड नाइन्टीन क्राइसिस आई थी दोस्तों, गवर्नमेंट ने आत्मनिर्भर पैकेज वगैरह दिया था, तो उसी स्कीम के अंदर आती है इमरजेंसी क्रेडिट लाइन स्कीम, ठीक है। पर्पस क्या है दोस्तों, एम क्या है इसका, एक कोलेट्रल फ्री लोन प्रोवाइड करना एक बहुत रीजनेबल इंटरेस्ट में, ताकि जो स्मॉल ताकि जो स्मॉल बिजनेसेस है ना और दूसरे एविएशन के सेक्टर हैं वो जो स्ट्रगल कर रहे हैं ड्यू टू कैश क्रंच, उनकी हेल्प की जा सके, ठीक है। यानी कि जो छोटे बिजनेस हैं, स्मॉल बिजनेस है या दूसरे सेक्टर हो गए जैसे कि एविएशन वगैरह, उनमें कैश क्रंच की कमी ना हो, यानी कि कैश की कमी ना हो, तो इसलिए उनको एक लोन प्रोवाइड किया जाता है बहुत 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 मिनिमल रेट पे, ठीक है। दोस्तों अगर वो लोन अगर अगर लोन लिया है तो वापस भी करना पड़ेगा। अगर इन केस वो वापस करने में फेल हो जाते हैं तो इसकी गारंटी कौन लेता है, हंड्रेड परसेंट गारंटी कौन प्रोवाइड करता है, national credit guarantee trust company. ये भी गवर्नमेंट ओन्ड कंपनी है, तो इसलिए अगर किसी को लोन चाहिए होगा, अगर ये बैक करे ना तो इसलिए मिल जाता है, तो इसलिए इसकी हंड्रेड परसेंट गारंटी कौन देता है, N C T N C G T C, ठीक है जी। किसको, बैंक्स फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन NBFC को, ठीक है। जो पहले फर्स्ट टाइम बोरोअर होते हैं, जो नॉन परफॉर्मिंग एसेट अकाउंट्स होते हैं, वो इस स्कीम के अंदर फंड नहीं ले सकते हैं। किस स्कीम के अंदर, emergency credit line guarantee scheme. चलिए नेक्स्ट, रिवैम्प्ड डिस्ट्रीब्यूशन सेक्टर स्कीम दोस्तों एक रिफॉर्म बेस्ड जो रिजल्ट लिंक्ड स्कीम है which is meant to improve the financial sustainability and operational efficiency of discoms. Discoms क्या होती हैं दोस्तों? इलेक्ट्रिसिटी सप्लायर जो कंपनीज होती हैं ना, उनको डिस्कॉम्स कहा जाता है, ठीक है जी। ताकि इनकी फाइनेंशियल सस्टेनेबिलिटी और ऑपरेशनल एफिशिएंसी को इम्प्रूव कर सकें, इसलिए वाली स्कीम आई थी revamped distribution sector scheme. This is done by financial assistance for the modernisation of distribution infrastructure. इस केस में दोस्तों फंडिंग दी जाती है ताकि जो हमारा डिस्ट्रीब्यूशन का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको मॉडर्नाइज किया जा सकता है, जैसे स्मार्ट प्रीपेड मीटर वगैरह हो गया, ठीक है। एम क्या है दोस्तों इसका? ट्रांसमिशन एंड डिस्ट्रीब्यूशन लॉसेस को कम करना बाय 12 टू 15%, फाइनेंशियल जो डेफिसिट है डिस्कॉम्स का वो ज़ीरो तक लेके आना और कंपलसरी इंस्टॉलेशन करना स्मार्ट मीटर्स की। टारगेट क्या है इनका? 250 मिलियन स्मार्ट मीटर इंस्टॉल करने हैं बाय 2025 तक, ठीक है। Revamp distribution sector scheme. Timeline क्या है दोस्तों कि 2025 से लेकर 2026 तक चलती रहेगी। एलिजिबिलिटी कौन है, कौन से दोस्त हैं इसमें एलिजिबल कौन है? ऑल स्टेट ओन डिस्कॉम्स, यानी कि स्टेट की जितनी भी सरकारी कंपनियां हैं ना, जो डिस्कॉम्स होते हैं, डिस्ट्रीब्यूशन कंपनीज, वो सारी इसमें एलिजिबल हैं, ठीक है जी। कन्वर्ट दोस्तों जो अभी जो पावर सेक्टर के रिफॉर्म्स के लिए काफ़ी सारी स्कीम्स चलाई थी गवर्नमेंट ने, जैसे कि power integrated power development scheme, Deendayal Upadhyay Gram Jyoti Yojana, Pradhanmantri Sahaj Bijli Har Ghar Yojana, इसको सौभाग्य स्कीम भी कहते थे, वो सारी की सारी स्कीम इस स्कीम के अंदर मर्ज हो जाएंगी, ठीक है। कौन सी स्कीम के अंदर? आर डी एस एस जो भी हम पढ़ रहे हैं। नोडल बॉडी कौन सी है दोस्तों इसका? रूरल इलेक्ट्रिफिकेशन कॉर्पोरेशन और power finance corporation. These are the nodal bodies of this agency. Alright, so let's move to next one. Special assistance to state for the capital investment. दोस्तों इस स्कीम के अंदर जो सेंटर है वो स्टेट को फाइनेंशियल असिस्टेंस प्रोवाइड करता है इसके अपने बजटरी सोर्सेज से, ठीक है दोस्तों। 2022-23 में लॉन्च हुई थी। मिनिस्ट्री कौन सी मिनिस्ट्री के अंदर? मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के अंदर जो स्कीम है वो स्टेट गवर्नमेंट को फाइनेंशियल असिस्टेंस प्रोवाइड करती है in the form of interest free loans for the capital investment in the new and ongoing project. कितने साल के लिए दोस्तों? 50 साल के लिए, ठीक है। कौन से प्रोजेक्ट्स में इन्वेस्ट कर सकते हैं? यानी कि जो भी कैपिटल इन्वेस्टमेंट कोई नया प्रोजेक्ट है, कोई ऑनगोइंग प्रोजेक्ट है, उसमें इन्वेस्ट कर सकते हैं, एक्सेप्ट जिनकी वैल्यू लेस देन 5 करोड़ है और 2 crore in case of north east, और अगर रिपेयर और मेंटेनेंस का वर्क है, यानी कि अगर एक फ्रेश प्रोजेक्ट है जिसकी वैल्यू मोर देन 5 करोड़ है, उस केस में ये जो फंडिंग है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की, ये इसकी जो हमारी जो स्टेट गवर्नमेंट है इस स्कीम में इन्वेस्ट कर सकती है, ठीक है जी, जो स्पेशल असिस्टेंस प्रोवाइड की जाती है। चलिए next, Amrit Bharat station scheme. दोस्तों मिनिस्ट्री ऑफ रेलवेज द्वारा लॉन्च की गई है। पर्पस क्या है इसका दोस्तों? डेवलपमेंट करना, हमारे जितने भी स्टेशन है ना, रेलवे स्टेशन, उनकी अच्छी तरीके से डेवलपमेंट करना, प्रॉपर इंफ्रास्ट्रक्चर अपग्रेडेशन करना अमृत भारत स्टेशन स्कीम के अंदर, ठीक है जी।
दोस्तों ये बेस्ड है, it is based on master planning for the long term and implementation of elements of master plan as per the needs and patronage of the station. Objective क्या है दोस्तों इसको? फैसिलिटीज़ को इन्हेंस करना beyond the minimum essential amenities और एम करना, जैसे रूफ प्लाजास वगैरह बनाना, सिटी सेंटर्स बनाना स्टेशन पे। जैसे दोस्तों आप अगर एयरपोर्ट गए होगे, आपने वहाँ पे देखा होगा कितना अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर होता है, वहाँ पे शॉप्स वगैरह सब टाइप की शॉप्स मिलती हैं, प्लाजा टाइप होते हैं। इसी टाइम की, इसी टाइप की इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट करना, ठीक है, अंडर द रेलवे स्टेशन, ताकि हर एक रेलवे स्टेशन में सारी फैसिलिटीज़ हों। जो स्कीम है it shall cater for the introduction of new amenities as well as upgradation and replacement of the existing amenities. ठीक है जी, चलिए नेक्स्ट दोस्तों आगे स्कीम है startup India seed fund scheme. Aim क्या है दोस्तों इसका? Commerce and commerce and industry ministry launch this scheme in 2021 में लॉन्च की गई थी। पर्पस क्या है? फाइनेंशियल असिस्टेंस प्रोवाइड करना टू सिलेक्टेड स्टार्टअप्स, जिसको कौन चुनता है? D P I I T। D P I कहते हैं दोस्तों department for promotion of industries and internal trade, ठीक है, ताकि इसके जो अगर कोई अगर हम स्टार्टअप चुनो उसको फंडिंग प्रोवाइड करें, कैसे, जो कि जो प्रोटोटाइप डेवलपमेंट हो, प्रोडक्ट ट्रायल्स हो, कमर्शलाइजेशन के लिए, ठीक है। एलिजिबिलिटी क्या है दोस्तों इसकी? कोई भी स्टार्टअप जो कि डी पी आई आई टी द्वारा रिकॉग्नाइज है और उसको बने हुए दो साल से ज़्यादा नहीं हुए और अगर उसने कहीं से फंडिंग उठाई है तो वो दस लाख से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, बस उसी स्टार्टअप्स को या इंक्यूबेटर को इस स्कीम के तहत फंडिंग मिलेगी, ठीक है। कौन सी स्कीम के तहत? Startup India seed fund scheme. Features क्या है दोस्तों इसमें? दोस्तों इसमें ना पाँच करोड़ तक की ग्रांट दी जाती हैं टू एलिजिबल इंक्यूबेटर्स, वो फर्दर बीस लाख तक प्रोवाइड करेंगे for the proof of concept, prototype development और प्रोडक्ट ट्रायल्स टू स्टार्टअप। यानी कि पाँच करोड़ की फंडिंग इंक्यूबेटर को मिलेगी, इंक्यूबेटर फर्दर बीस लाख से पचास लाख तक जो मतलब फंडिंग है वो स्टार्टअप्स को देंगे। किस बेसिस पे होगा दोस्तों? अगर किसी स्टार्टअप ने अपना कंसेप्ट बताया, प्रोटोटाइप डेवलप किया है कि अपना जो आइडिया होगा, प्रोडक्ट ट्रायल्स किए हैं, और पचास लाख किसको मिलेगी? फॉर मार्केट एंट्री पचास लाख मिलेंगे। पहले बीस लाख हो गया अपना बेसिक कंसेप्ट दिखाने के लिए, उसके बाद पचास लाख मिलेंगे मार्केट एंट्री के लिए, कमर्शलाइजेशन के लिए, उसको स्केलिंग अप के लिए, ठीक है, ये हो गया। चलिए नेक्स्ट दोस्तों, काफ़ी न्यूज़ में रह, रहा है तो हो सकता है शायद इस बार एग्जाम में आ जाए। Open network for digital commerce O N D C. दोस्तों ओ एन डी सी को लॉन्च किया है department for promotion of industries and internal trade. Aim क्या है दोस्तों? डिसेंट्रलाइज करना, डेमोक्रेटाइज करना डिजिटल कॉमर्स को। ये क्या करेगा दोस्तों, जो स्मॉल मर्चेंट हो गए ना और जो छोटी मोटी शॉप्स होती हैं, स्टोर्स होते हैं किसी भी पार्ट ऑफ कंट्री को, वो वो भी अप, मतलब कंज्यूमर एक्सेस कर सकेंगे। जो छोटे मर्चेंट्स हो गए, छोटे शॉप्स होंगे, स्टोर्स हो गए, उनको भी कस्टमर भी एक्सेस कर पाएंगे, जैसे कि अमेजोन और फ्लिपकार्ट से करते हैं।
अभी इस, इस इसमें क्या होगा बेसिकली दोस्तों, एक डिजिटल प्लेटफॉर्म होगा जिसमें कि अगर सपोज आपने एक सेलफोन ख़रीदना है, इस प्लेटफॉर्म पे आपको फ्लिपकार्ट का प्राइस भी मिल जाएगा कि फ्लिप फ्लिपकार्ट पे कितने का बिक रहा है, अमेज़न का भी बिक जाएगा। और अगर किसी आपके यहाँ आसपास कोई स्टोर है, अगर उसने ओ एन डी सी में खुद को रजिस्टर करवाया है तो उसका प्राइस भी दिख जाएगा। तो वहाँ से आप कंपैरिजन करके देख सकते हो कि मुझे कहाँ पे सस्ता मिल रहा है, तो आप वहाँ से चीज़ें ले सकते हो। क्या पर्पस है दोस्तों, इसकी वजह से ना जो बड़े बड़े ई कॉमर्स जायंट्स हैं ना, जैसे अमेज़न हो गया, फ्लिपकार्ट हो गया, इनकी हेजमनी काफ़ी ख़त्म हो जाएगी, क्योंकि इक्वल पैरिटी मिलेगी, सब लोग इक्वल प्लेटफॉर्म पे आ जाएंगे और सबको चांस मिलेगा कि वो अपने आ, मतलब ऑनलाइन के थ्रू कस्टमर्स को अट्रैक्ट कर सकते हैं, ठीक है। जो अच्छी डील मिलेगी कस्टमर भी वहीं से चुनेंगे, ठीक है, ओ एन डी सी के थ्रू। तो उसने डिसेंट्रलाइज कर दी है, अभी जो हेजमनी है वो नहीं रहेगी, यानी कि सबको चांस मिलेगा, ठीक है। दोस्तों ये ओपन सोर्स प्लेटफॉर्म होगा which will work in e-commerce similar to what UPI does in digital payment, ठीक है। इंटीग्रेशन किसकी किसने की है दोस्तों इसकी, क्वालिटी काउंसिल ऑफ इंडिया ने, क्वालिटी काउंसिल ऑफ इंडिया ने, ठीक है। चलिए next, FDI in India. दोस्तों अगर कोई बाहर की इन्वेस्टमेंट है जो कि भारत में कुछ इंफ्रास्ट्रक्चर वगैरह क्रिएट करती है, कोई कंपनी को मतलब बनाती है या किसी ब्राउन फील्ड में इन्वेस्टमेंट करती है, उसको एफडीआई कहते हैं। अगर कहीं पे दस परसेंट से ज़्यादा इन्वेस्टमेंट होना बाहर की तो उसको एफडीआई कहा जाएगा, ठीक है, एफडीआई। और एफडीआई को कंपैरेटिवली गुड मानते हैं इकोनॉमी के लिए एफपीआई से। एफपीआई को हॉट मनी भी कहते हैं दोस्तों, क्योंकि ये कभी भी जा सकती है कंट्री छोड़ के, but FDI for long term purpose के लिए सर्व करती है, ठीक है। एफडीआई क्या होता है, फॉरेन डायरेक्ट एक टाइप की इन्वेस्टमेंट है in the form of controlling ownership in a business in one country by an entity based in another country. It is thus distinguished from the foreign portfolio investment by a notion direct control, ठीक है। एफडीआई में आप सीधा डायरेक्ट कंट्रोल कर सकते हो किसी कंपनी को, एफपीआई में सीधा पैसे इन्वेस्ट करते हैं in the shares and in the bonds. दोस्तों कुछ डाटा है एफडीआई का याद रखो। कॉमर्स मिनिस्ट्री के अकॉर्डिंग 2021-22 में टोटल 84 बिलियन की इन्वेस्टमेंट हुई है हमारे यहाँ इंडिया में, ठीक है। कितने की, चौरासी बिलियन की, 84 बिलियन सबसे ज़्यादा रही है। दूसरी क्या है दोस्तों, टॉप सोर्स क्या है, सबसे ज़्यादा इन्वेस्टमेंट कौन करता है एफडीआई इंडिया में, सिंगापुर, उसके बाद यूएसए, फिर मॉरिशस। सबसे ज़्यादा डेस्टिनेशन स्टेट कौन सी, कौन से स्टेट में सबसे ज़्यादा होती है, कर्नाटका में, महाराष्ट्र में और फिर दिल्ली में। टॉप सेक्टर्स कौन से हैं दोस्तों, computer and IT, services sector और ऑटोमोबाइल सेक्टर, ठीक है दोस्तों। मैन्युफैक्चरिंग सेक्टर में एफडीआई इंक्रीज हुई है by seventy six percent to the US twenty one billion in comparison to previous year, ठीक है। ये कुछ डाटा था आपको याद रखना था। चलिए नेक्स्ट दोस्तों, एफडीआई है वो दो रूट से आती है, ठीक है। एक ऑटोमेटिक रूट आ गया, गवर्नमेंट रूट आ गया। ऑटोमेटिक रूट में दोस्तों जो फॉरेन इन्वेस्टर है ना, जो किसी को इन्वेस्टमेंट करनी होगी तो उसको इंडियन गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से अप्रूवल लेने की कोई नीड नहीं है। लेकिन जो होगा ना अपना गवर्नमेंट रूट, इसके तहत दोस्तों आपको अप्रूवल चाहिए होता है, प्रायर अप्रूवल चाहिए होता है किसका दोस्तों, फॉरेन इन्वेस्टमेंट प्रमोशन बोर्ड का, ठीक है, इसका अप्रूवल चाहिए होता है।
ओके, ये हो गया। Then दोस्तों अभी ये याद रखो, एक कंपनी है, नॉन बैंकिंग फाइनेंस कंपनी है, रूरल इलेक्ट्रिफिकेशन कॉरपोरेशन लिमिटेड। इसको दोस्तों अभी महारत्ना का स्टेटस मिला है, ठीक है, महारत्ना का किसको मिला है दोस्तों? Rural electrification corporation. चलिए next, prompt corrective action framework. दोस्तों इस सेक्टर, इसके अंदर क्या होता है, जितने की सारे के सारे कमर्शियल बैंक्स होते हैं ना, उनको आरबीआई मॉनिटर करता है, और अगर वो कुछ सेट नॉर्म्स होते हैं, अगर वहाँ से वो डिफ़ॉल्ट करते हैं तो आरबीआई उन पर पीसीए रखता है, यानी कि प्रॉम्प्ट करेक्टिव एक्शन फ्रेमवर्क लेता है और उसके तहत उन पर कुछ पेनल्टीज वगैरह भी लगा सकता है, ठीक है, for violating the norms. Under it all commercial banks are monitor for asset quality हो गई, उनकी कैपिटल सफिशिएंसी के लिए हो गई, ठीक है जी। दोस्तों इनमें तीन तरह की क्लासिफिकेशन होती हैं, जिसकी ज़्यादा हाई क्लासिफिकेशन है उस पर उतना ज़्यादा रिस्क होता है उस बैंक पे। सारे के सारे कमर्शियल बैंक और नॉन जो एन बी एफ सीज होते हैं वो इस एक्ट के अंदर आते हैं। किसके अंदर? PCA, prompt corrective action framework के अंदर आते हैं। कौन करता है इसको? आरबीआई, ठीक है। जो नाबार्ड होता है वो प्रॉम्प्ट करेक्टिव एक्शन लेता है किसके लिए? रीजनल रूरल बैंक्स के लिए। Exit from the PC norms is possible only if no breach is detected for four consecutive audit statement. अगर चार consecutive quarterly state audit audit statement में अगर कोई उनका वो नहीं डिटेक्ट होता ना, कोई ब्रीच नहीं डिटेक्ट, तभी ही पीसीए से वो बाहर आ सकते हैं। अगर एक बार पीसी कोई बैंक पीसीए में चला जाता है। पीसीए कौन इशू करता है दोस्तों? आरबीआई, ठीक है। चलो रीजनल रूरल बैंक्स दोस्तों government owned schedule commercial banks होते हैं जो कि रीजनल लेवल पे ऑपरेट करते हैं the different states of the India. Purpose क्या है दोस्तों, ये ना बैंकिंग सर्विसेज देते हैं रूरल मासेस को, वीकर सेक्शन को सपोर्ट करते हैं, उन कैसे बाय उनको लोन देखें, क्रेडिट देके डायरेक्ट फाइनेंस करते हैं कोऑपरेटिव सोसाइटी को और सेल्फ हेल्प ग्रुप को, उनके साथ लिंकेजेस होती है रीजनल रूरल बैंक की, और रीजनल इम्बेलेंसेस को कम करते हैं by increasing rural employment generation. ठीक है दोस्तों, ये 1976 में बने थे, under the Narasimha working group ने रिकमेंड किए थे इनको बनाने के लिए, तो इसलिए 1976 में बने थे। पर्पस क्या था तो क्रेडिट प्रोवाइड करना रूरल एरियाज में। दोस्तों इसके तीन ओनर होते हैं, रीजनल रूरल बैंक के तीन ओनर होते हैं, ठीक है। कौन होता है? पहला सेंट्रल गवर्नमेंट होता है जिसकी 50% होल्डिंग होती है, फिर स्टेट गवर्नमेंट होती है इसकी 15%, और एक स्पॉन्सर बैंक भी होगा जिसकी 35% होल्डिंग हो। जैसे एसबीआई ने किसी रूरल बैंक को इस्टेब्लिश किया, उसके अंदर उसकी होल्डिंग कितनी होगी? 35%, ठीक है। फिर सेंट्रल गवर्नमेंट की 50% होगी, स्टेट गवर्नमेंट की 15% होगी। और दोस्तों ये प्रायोरिटी सेक्टर फॉलो करते हैं जिसमें कि इनको 75% क्रेडिट को घुमाना ही पड़ता है for the priority sector sections के लिए, ठीक है, प्रायोरिटी सेक्टर लेंडिंग के लिए 75%। दूसरों के लिए कितना होता है दोस्तों? 40%। कमर्शियल बैंक्स हो गए और फॉरेन बैंक्स जिनकी ब्रांचेस बीस पर बीस से कम हैं ज़्यादा, उनको 40% देना पड़ता है, और जो रीजनल रूरल बैंक्स होते हैं उनको 75% देना पड़ता है, ठीक है जी। चलिए।
इम्पैक्ट इन्वेस्टमेंट क्या होती है दोस्तों? ये वो इन्वेस्टमेंट होती है जिनका इंटेंशन है to generate positive measurable social and environment impact alongside a financial return. यानी कि जो इन्वायरमेंट में हमारी सोसाइटी में कोई पॉजिटिव इम्पैक्ट करने की इन्वेस्ट इम्पैक्ट करने के लिए इन्वेस्टमेंट होती है उसको इम्पैक्ट इन्वेस्टमेंट कहा जाता है। जैसे कि दोस्तों जो वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी है, it provides end to end waste management services for corporate apartment complexes. तो दोस्तों जो वेस्ट रिडक्शन करेगा ऑब्वियसली इसका पॉजिटिव इम्पैक्ट तो होगा ना इन्वायरमेंट पे, तो इसमें जो कोई भी इन्वेस्टमेंट होती है वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी को उसको इम्पैक्ट इन्वेस्टमेंट कहा जाएगा। अगर आप किसी दूसरी कंपनी को देखो, कोई मैन्युफैक्चरिंग कंपनी को देखो दोस्तों, वो कार्बन एमिशन काफ़ी ज़्यादा करेगा जो कि एक नेगेटिव एक्सटर्नलिटीज़ होती है हमारे इन्वायरमेंट पे, वो अफेक्ट करती है। लेकिन इसका पॉजिटिव इम्पैक्ट है वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी का, इसलिए इसमें जो इन्वेस्टमेंट होगी that will be termed as a impact investment. दोस्तों अभी ये रजिस्टर और रेगुलेट, सेबी इनको रजिस्टर और रेगुलेट भी करती है in the category one as alternative investment funds. चलिए next, account aggregator framework system. दोस्तों ये पार्ट है RBI regulated financial data in the sharing system का, ठीक है जी। दोस्तों एक RBI regulated non banking finance company है जिसका क्या पर्पस है, कलेक्शन करना जो कंज्यूमर का डाटा है, कस्टमर का जो डाटा है उसको कलेक्ट, उसको मतलब कलेक्ट करना और only on the basis of the consent of the customer. ठीक है दोस्तों। दोस्तों जैसे कि आपको पता होगा इंडिया का जो फाइनेंशियल सिस्टम है ना, वहाँ पे बहुत सारे हैजल्स हैं जो कि कंज्यूमर फेस करते हैं। जैसे कि क्या हो गया, अगर किसी को अपना बैंक अकाउंट खुलवाना है तो उसमें आपको फिजिकल, फिजिकल जाना पड़ेगा, ओपन करना पड़ेगा, स्कैन कॉपीज होंगी बैंक वगैरह की वो लगती हैं, रनिंग नोटरी वगैरह को जाके कोई एफिडेविट वगैरह बनाना पड़ता है, स्टाम्प लगवाने पड़ते हैं और अपना पर्सनल यूज़र नेम पासवर्ड वगैरह देना पड़ता है, ठीक है, थर्ड पार्टी को। दोस्तों ये अकाउंट एग्रीगेटर सारी प्रॉब्लम्स को ख़त्म करता है, जिसमें कि क्या होगा, ये सारे के सारे सिस्टम रिप्लेस कर देगा और simple mobile based simple and safe digital data access and sharing process. ठीक है, यानी कि जितना भी वो मैनुअल इशू वर्क होगा वो सारा रिप्लेस कर देगा थ्रू डिजिटल सिस्टम के साथ। ठीक है, अभी रिसेंटली दोस्तों सेबी ने ज्वाइन किया है आरबीआई का अकाउंट एग्रीगेटर फ्रेमवर्क। ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए। चलिए नेक्स्ट, मार्केट इंफ्रास्ट्रक्चर इंस्टीट्यूशन। दोस्तों जैसे हमारी स्टॉक एक्सचेंजेस हो गई ना, जैसे बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज होगी, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज हो गई, क्लियरिंग हाउसेज हो गए, सारे मार्केट इंफ्रास्ट्रक्चर इंस्टीट्यूशन है और ये हमारी इकोनॉमिक इंफ्रास्ट्रक्चर का बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट करते हैं, कॉन्स्टिट्यूट करते हैं। जैसे कि आप ट्रेडिंग वगैरह करते हो, शेयर के परचेज परचेज करना, उनको अब सेल करना, बाय करना, शेयर करना, ये सारे कहाँ होते हैं दोस्तों? बीएसई में हो गए, एनएसई में हो गए, वहाँ पे होते हैं सारे। तो ये सारा इकोनॉमिक इंफ्रास्ट्रक्चर का पार्ट है। अगर ये लेन देन वगैरह ख़त्म हो जाएंगे दोस्तों तो कंपनी कोलैप्स हो जाएंगी, तो इसलिए इनको बहुत एक क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर माना जाता है, इकोनॉमिक इंफ्रास्ट्रक्चर। ठीक है, मार्केट इंफ्रास्ट्रक्चर इंस्टीट्यूशन को। इंपॉर्टेंस क्या है दोस्तों इनकी?
This institution have इनकी ना एक्सपोनेंशियल ग्रोथ हुई है in terms of the market capitalization of listed companies, capital raised and number of investor accounts and their values. इन सब में इनकी वैल्यू को इंक्रीज हुई है, इसलिए हमारी इकॉनमी का बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है। याद रखना मार्केट इंफ्रास्ट्रक्चर इंस्टीट्यूशन जैसे कि बीएसई हो गया, एनएसई हो गया, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, डूम लूप। दोस्तों ये टर्म न्यूज़ में थी। ये क्या है, एक सर्कल ऑफ वल्नरेबिलिटी होता है जहाँ पे एक कंट्री का बैंकिंग सिस्टम वो बहुत सिवियरली हर्ट होता है due to the volatility in the economy, ठीक है। इकॉनमी में जब वॉलेटिलिटी होना तो उस कंट्री का बैंकिंग सिस्टम बहुत ज़्यादा हर्ट होता है, उसको प्रोसेस को कहते हैं डूम लूप। दोस्तों ये रिस्क में कब होता है डूम लूप के, जब एक किसी इकोनॉमिक सिस्टम में एक शॉक लगता है, उसका एक रिपल इफेक्ट होता है, उसकी वजह से दूसरे भी शॉक में जाते हैं, तीसरे भी शॉक में जाते हैं, तो ये सर्कल पूरा कंटिन्यू रहता है, तो इसके टाइप का डूम लूप टाइप बन जाता है, ठीक है। इकोनॉमिक कोलैप्स होने की टेंशन होती है इसमें डूम लूप में, ठीक है। यूरोपियन यूनियन में था अभी ये रिसेंटली। चलिए नेक्स्ट, ई रूपी। दोस्तों जैसे आपके पास करेंसी होती है ना, दस रुपये, हंड्रेड रुपये, पाँच सौ रुपये, हज़ार रुपये, तो वो आपके फिजिकल फॉर्म में है। अगर मैं उसको डिजिटल फॉर्म में कन्वर्ट कर दूं तो वो ई रूपी हो जाएगा, ठीक है। उसको फिर हम कहेंगे central bank digital currency, CBDC। तो वही दोस्तों यही सिस्टम है। अभी आरबीआई ने यानी कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने लॉन्च किया है डिजिटल करेंसी, जिसको उन्होंने नाम दिया है सेंट्रल बैंक डिजिटल करेंसी, ठीक है। दोस्तों ये लीगल टेंडर होगा, जैसे आपका नोट को लेने में कोई मना नहीं कर सकता ना, वैसे ही अगर आप इसके थ्रू पेमेंट ट्रांजैक्शन वगैरह करोगे इसको कोई मना नहीं कर पाएगा। लीगल टेंडर होगा जो कि बैक होगा बाय आरबीआई, ठीक है। Issued by central bank in digital form, इसका ये मतलब है कि same as the fiat currency होगी एंड is exchangeable होगा from one to one with the fiat currency but different in its form, ठीक है। दोस्तों इसका इंट्रोड्यूस करने का पर्पस था कि जो bridging the benefit and risk of the digital currency, यानी कि आजकल क्रिप्टो करेंसी वगैरह भी चल रही है ना, उसकी वजह से दोस्तों वॉलेटिलिटी बहुत सारी हो गई है इकॉनमी में ना, तो इसको वो इसकी जो वॉलेटिलिटी है उसके जो वल्नरेबिलिटी को ख़त्म करने के लिए इस सीबीडीसी खुद आरबीआई ने अपना लॉन्च किया है, ठीक है, ताकि रिस्क नहीं रहे। एडवांटेज क्या होती है दोस्तों ई रुपये की? दोस्तों ये ऑपरेशनल कॉस्ट होते हैं ना जो फिजिकल कैश में इन्वॉल्व होते हैं उसको ख़त्म कर देता है। फिजिकल कैश है दोस्तों, आपको उसके वैन चाहिए, उसका ध्यान रखना पड़ता है, गार्ड वगैरह चाहिए एटीएम के बाहर, ये सारी चीज़ें होती हैं। फिजिकल कोई चोरी वगैरह होने का टेंशन रहती है, बट इस इस ई रुपये के थ्रू ये सारी चीज़ें ख़त्म हो जाती हैं, ठीक है दोस्तों। इसे फाइनेंशियल इंक्लूजन होता है, ट्रांसपेरेंसी भी इंप्रूव होती है मनी फ्लो में, और दोस्तों it provide the public with same benefits as private virtual currencies but without the risk, ठीक है। चलिए नेक्स्ट, सर्कुलर ट्रेडिंग। दोस्तों सर्कुलर ट्रेडिंग ना एक टाइप का सिक्योरिटी फ्रॉड होता है जो कि स्टॉक मार्केट में होता है, जिसकी वजह से प्राइस मैनिपुलेशन होता है and it is often related to pump and dump scheme. दोस्तों सपोज अगर ट्रेडिंग कर रहा हूँ, अगर मैं कुछ शेयर बेच रहा हूँ, कुछ शेयर ले रहा हूँ, ओवरऑल अगर आप देखो उसमें कुछ वैल्यू इंप्रूवमेंट नहीं हो रही है, यानी कि मैं कुछ दस शेयर मैंने बेचे और उसी टाइम मैंने दस शेयर वापस ले लिए, तो उस शेयर का प्राइस ना बढ़ेगा ना कम होगा, क्योंकि मैं ही एक सोल पर्पस के लिए ये कर रहा हूँ।
तो लेकिन इसकी वजह से क्या होगा दोस्तों कि एक्चुअली पता चलेगा कि ट्रांजैक्शन काफ़ी ज़्यादा हो रही हैं हमारे स्टॉक मार्केट में ना, तो उसकी वजह से इन्वेस्टर के जो इंटरेस्ट होते हैं वो अफेक्ट होते हैं। तो इसी इसी को चीज़ को कहते हैं सर्कुलर ट्रेडिंग, जो कि इलीगल होता है, फ्रॉडलेंट होता है, क्योंकि ये सिर्फ बताता है कि हाँ ट्रांजैक्शन में वॉल्यूम तो हो रहा है लेकिन बट एक्चुअल फिगर नहीं बता पाता कि कौन कितने शेयर ले रहा है, कौन कितने शेयर दे रहा है, क्योंकि मैं ही शेयर बेच रहा हूँ और मैं ही शेयर ले रहा हूँ। तो उसी को कहते हैं सर्कुलर ट्रेडिंग और सेबी इसको फ्रॉडलेंट ट्रीट करता है, ठीक है। रेगुलेट कौन करता है दोस्तों, इसका जो होता है ट्रेडिंग वगैरह सेबी के अंदर आता है, तो सेबी इसको फ्रॉड मानता है। बस यही सारा लिखा हुआ है दोस्तों सर्कुलर ट्रेडिंग में, ठीक। चलिए नेक्स्ट, सोशल स्टॉक एक्सचेंज। दोस्तों आपको जैसे पता होगा Bombay stock exchange national stock exchange होता है, वैसे ही उसी के तर्ज पे हमारी सोशल स्टॉक एक्सचेंज होती है। इसका फिनोमिनन क्या होता है दोस्तों, जैसे कि अगर मैं एक इन्वेस्टर हूँ और मुझे अपने कुछ अमाउंट लगाना है कुछ ऐसे इन्वेस्टमेंट में जो कि पॉजिटिव हो, यानी कि जो सोशल सोशली इम्प्रूव हो, सोशल इन्वायरमेंट को पॉजिटिव, पॉजिटिव इम्पैक्ट कर रहे हों, कुछ इंफ्रास्ट्रक्चर बना रहे हों सोलर वगैरह का यूज़ करके, ताकि एक ओवरऑल एक पॉजिटिव इम्पैक्ट हो जिसका ह्यूमैनिटी पे, तो उसको ट्रेड करने के लिए दोस्तों एक सेपरेट टाइप की एक्सचेंज बनाई जाती है जिसको सोशल स्टॉक एक्सचेंज कहा जाता है। फिर अगर मैं अगर सपोज उस प्रोजेक्ट में पैसे लगाऊंगा, वो जो मनी होगी वो उस इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट में लगेगी, फिर वहाँ से जो रिटर्न आएंगे वो मेरे को वापस मिले मिल जाएंगे, ठीक है, क्योंकि एक तो मेरा भी प्रॉफिट हो गया और प्लस उसके साथ इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट था जो उसकी पॉजिटिव एक्सटर्नलिटीज़ होनी थी which was good for our social environment, उस वो भी बन गया, ठीक है। तो इसको कहते हैं सोशल स्टॉक एक्सचेंज, जिसका एक पर्पस होता है कि सोशल सोशली चीज़ों को इम्प्रूव करना, ठीक है। तो सेबी ने दोस्तों नोट दे दी है नेशनल स्टॉक एक्सचेंज को for the social stock exchange to set up social stock exchange as separate segment of the national NSE के अंदर एक सेपरेट सेगमेंट बनेगी ssc की, ठीक है। दोस्तों एक कॉन्स्टिट्यूट किया जाता है एक separate statement under existing stock exchange. A social enterprise may be eligible for on boarding on SSE if it demonstrate a social intent and impact are its primary goal and it report such impact. This is irrespective of legal structure enterprise. दोस्तों it follows profit social enterprises and not for profit organisation with social purpose to raise funds, ठीक है। चलिए इंडिया इंटरनेशनल बुलियन एक्सचेंज, दोस्तों अभी पीएम ने लॉन्च किया है पहला India international bullion exchange India का गिफ्ट सिटी कहाँ, गुजरात में। दोस्तों बुलियन एक मेटल होता है जो कि बहुत ज़्यादा हाई स्टैंडर्ड पे रिफाइंड होता है, ठीक है, उसकी प्योरिटी बहुत ज़्यादा होती है। ये जो टर्म होती है ये अप्लाई होती है यूजली जो बल्क मेटल जो प्रोडक्शन में यूज़ होते हैं, यूजली केस में हम इस प्रीशियस मेटल में इसको गिनते हैं बुलियंस को, जैसे गोल्ड और सिल्वर हो गए। बुलियन एक्सचेंज क्या होता है दोस्तों, ये एक मार्केट होता है जहाँ पे बायर और सेलर अपने गोल्ड और सिल्वर का ट्रेड कर सकते हैं, एज वेल एज उनके साथ जो डेरिवेटिव एसोसिएटेड होते हैं उनको ट्रेड कर सकते हैं बुलियन एक्सचेंज में, ठीक है। जैसे कि दोस्तों एग्जांपल आ गई लंदन का bullion market, it is known for the primary global market trading platform for gold and silver के लिए।
कभी कभार दोस्तों बुलियन को ना लीगल टेंडर भी माना जाता है and it is often held as reserves they by central bank for institution investors. Significance क्या है दोस्तों? ये standard, they help in standard gold pricing in the country, they also help in dealers and jewellers to trade in precious metals. ठीक है, याद रखना। पहला कहाँ खुला है दोस्तों? गिफ्ट सिटी गुजरात में। रेजर पे है दोस्तों, ये यूपीआई की तरह ही पे, पेमेंट सिस्टम होता है। पहला पेमेंट गेटवे है which will support credit cards on the UPI. Digital lending क्या होती है दोस्तों? इसका मतलब है कि लोन को देना और रिकवर करना थ्रू वेब प्लेटफॉर्म्स और मोबाइल ऐप्स बाय डिजिटल लेंडर। ठीक है, डिजिटली किसी को अगर आप लोन दे रहे हो और रिकवर करें उसको डिजिटल लेंडिंग कहते हैं। एड फॉर ट्रेड क्या है दोस्तों? अभी हमारा इंडिया रिसेंटली बना highest recipient of aid from the developed countries in 2022 and W T aid for initiative launch in 2005। दोस्तों एड फॉर ट्रेड के अंदर ना it is aimed at promoting, दोस्तों इसमें ट्रेड को प्रमोट किया जाता है ताकि पॉवर्टी को कम किया जा सके बाय हेल्पिंग डेवलपिंग कंट्रीज, जैसे कि specially least developed countries in addressing issue, यानी कि जो डेवलप्ड कंट्री हैं वो लीस्ट डेवलप्ड कंट्रीज़ को लीस्ट डेवलप्ड कंट्री में ट्रेड प्रमोट करते हैं, क्यों? ताकि पॉवर्टी रिडक्शन उस कंट्री में हो सके, ठीक है, और दूसरे भी इशू सप्लाई इशू सॉल्व हो सके। ठीक है दोस्तों, जो डेवलप्ड कंट्रीज़ होती हैं ना वो ग्रांट प्रोवाइड करते हैं, कंसेशनल लोन प्रोवाइड करते हैं as part of official development assistant, targeted trade related programs and the project. Grants भी देते हैं, लोन्स भी देते हैं और ट्रेड वगैरह को इंकरेज करने के लिए under the aid for trade. ठीक है, भारत अभी रिसेंटली इसमें हाईएस्ट बनी है एड फॉर ट्रेड में। हाँ दोस्तों, initiative to boost electric mobility, India में इलेक्ट्रिक मोबिलिटी को बूस्ट करने के लिए कुछ इनिशिएटिव ध्यान रखो। नीति आयोग ने दो इनिशिएटिव लॉन्च किए हैं। पहला आ गया e Amrit, it stands for accelerated e mobility revolution for India's transportation, it is mobile application to raise awareness of electric mobility. दूसरा आ गया दोस्तों report on advanced chemistry cell battery reuse and recycling market in India. दोस्तों it is supported by UK green growth fund technical cooperation. और दोस्तों अगर आपको पता होगा हमने मिनिस्ट्री ऑफ हैवी इंडस्ट्री में पढ़ी थी एक स्कीम थी फेम स्कीम, है ना, ये भी दोस्तों इस इलेक्ट्रिक मोबिलिटी को मोबिलाइज करने के लिए है। इसमें सब्सिडी दी जाती है अगर आप ईवी वगैरह लेते हो फेम स्कीम में, ठीक है। चलिए आगे आ गया मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक्स पार्क। दोस्तों अभी रिलायंस इंडस्ट्री लिमिटेड को एक प्रोजेक्ट मिला है to build India first model multi modal logistics park in Chennai Tamil Nadu. ये एक बेसिकली दोस्तों एक टाइप का आप लगा लो एक फैसिलिटी आ गई जो कि रेल से कनेक्टेड होगी, हमारा रोड से भी कनेक्टेड होगी और शायद हमारी एयर से भी कनेक्टेड होगी।
यहाँ पे दोस्तों यूजुअली ना ये कोस्ट वगैरह के पास ही होती है, ठीक है, जो हमारा कोस्ट होते हैं वहाँ के पास ही होती है। इसका इंफ्रास्ट्रक्चर काफ़ी अच्छा है, वेयर हाउसेज वगैरह होते हैं इसमें, कस्टम क्लियरेंस वगैरह ईजिली होती हैं, बड़े बड़े वेयर हाउसेज बनाए इंफ्रास्ट्रक्चर होते हैं, स्टोरेज के लिए काफ़ी ज़्यादा स्पेस दी जाती है ताकि सामान हमारा ईजिली यहाँ पे पहुँच सके, लॉजिस्टिक्स कॉस्ट ज़्यादा ना हो, ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट ज़्यादा ना हो, और यहाँ से इमीडिएटली इसको शिफ्ट करके हम कोस्ट पे लेके जा सकें, वहाँ से चीज़ों को एक्सपोर्ट कर सकें, ठीक है। मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक्स पार्क अब इसका चीज़ का ध्यान रखना। दोस्तों एक फ्रीट हैंडलिंग फैसिलिटी होती है with rail and road accessibility, जिसमें कंटेनर टर्मिनल्स होते हैं, कस्टम क्लियरेंस ईजिली हो जाते हैं, कार्गो टर्मिनल्स होते हैं, बल्क हो गए, ब्रेक बल्क हो गए, वेयर हाउसेस होते हैं और दूसरा इंफ्रास्ट्रक्चर भी होता है, ठीक है दोस्तों। ये हब और स्पोक मॉडल के ऊपर बने होते हैं। ये इसका फोकस होता है technology driven implementation of state of the art freight management system, ठीक है, टेक्नोलॉजी वगैरह का प्रॉपर यूज़ होता है इसमें। और दोस्तों वर्ल्ड का पहला सीएनजी टर्मिनल पीएम ने ले किया कहाँ? भावनगर गुजरात में। वर्ल्ड का पहला CNG terminal it has been laid at where? Bhavnagar Gujarat by the PM Modi. Alright, चलो दोस्तों कुछ रिपोर्ट पढ़ लेते हैं। वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक आउटलुक कौन पब्लिश करता है दोस्तों? आईएमएफ। वर्ल्ड एनर्जी आउटलुक कौन पब्लिश करते हैं दोस्तों? आईईए यानी कि इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी। और डिजिटल पेमेंट इंडेक्स कौन पब्लिश करता है दोस्तों? हमारा आरबीआई यानी कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। दोस्तों अभी किरीट पारेख कमेटी बनाई गई थी गवर्नमेंट ने, क्यों? The ministry of petroleum and natural gas ने बनाई थी कमेटी को। पर्पस क्या था? करंट गैस प्राइसिंग फार्मूला को रिव्यू करने का, ठीक है, करंट गैस प्राइसिंग फार्मूला को रिव्यू करने के लिए किरीट पारेख कमेटी बनी थी। दोस्तों अगर ऑक्शन आपको पता होगा, जैसे अगर ऑक्शन में क्या होता है, अगर सेलर ने अपनी चीज़ सेल करनी हो तो जो बायर्स होते हैं उसका बिड लगाते हैं ऑक्शन में, ठीक है। लेकिन रिवर्स ऑक्शन में क्या होगा दोस्तों, सेलर्स होंगे वो खुद के साथ compete करेंगे दूसरे सेलर के साथ ताकि वो अपनी चीज़ को हायर प्राइस पे बेच सकें, ठीक है। रिवर्स ऑक्शन में ये होता है, ये पढ़ लीजिए आप। It is a type of auction in which sellers bid for prices at which they are willing to sell their goods and services, किसको? टू द बायर्स, ठीक है दोस्तों। ये ऑपोजिट होता है रेगुलर ऑक्शन में, where a seller puts up an item and buyers place bids until the close of the auction at which time item goes to the highest bidder, ठीक है, ध्यान रखना। दोस्तों हर पेमेंट डिजिटल मिशन, ये आरबीआई द्वारा एक मिशन लॉन्च किया गया है जिसका नाम है हर payment digital mission during digital payment awareness week 2023। दोस्तों इस मिशन के तहत क्या होगा, जो पेमेंट सिस्टम ऑपरेटर होते हैं ना हमारे, वो 75 विलेज को अडॉप्ट करेंगे पूरी कंट्री में और उनमें कैंप्स कंडक्ट करवाएंगे विलेजेस में, किस पर्पज़ के लिए, ताकि अवेयरनेस उनमें लाई जा सके, to improve awareness and onboard merchant for digital payments thus making them digital payment in, यानी कि अवेयरनेस लाने के लिए और मर्चेंट्स को मर्चेंट्स को प्रमोट करने के लिए कि वो डिजिटल पेमेंट्स का यूज़ करें। जैसे कि किसी गांव हो गया, वहाँ पे जाएंगे, वहाँ पे जो लोकल दुकानदार होगा उनको बोलेंगे आप क्यू आर कोड वगैरह लगा लो, पी ओ एस अपनी पॉइंट ऑफ सेल मशीन वगैरह यहाँ पे रखो, और जो वहाँ के लोकल लोग होंगे उनके अवेयरनेस वगैरह फैलाएंगे कि आप पे पेटीएम इंस्टॉल करो, गूगल पे इंस्टॉल करो, उनके एडवांटेज वगैरह बताएंगे, ठीक है। इस स्कीम के अंदर किसने लॉन्च किया? आरबीआई ने। नाम क्या है? हर पेमेंट डिजिटल मिशन, ठीक है। चलिए नेक्स्ट दोस्तों, स्टिकी इन्फ्लेशन क्या होता है? एक फिनोमिना होता है जहाँ पे प्राइसेस वो क्विक एडजस्ट नहीं होते हैं due to the quickly changes in supply and demand leading to persistent inflation, ठीक है। यानी कि अगर डिमांड सप्लाई में चेंज हो गया तो चीज़ इमीडिएटली उनका इफेक्ट नहीं होगा, तो अगर वो महंगी है तो कुछ टाइम तक वो महंगी ही रहेंगी। जैसे कि कॉस्ट क्या हो गया इसके दोस्तों, higher food and fuel prices, firms passed on higher inputs to consumers, twin shocks of Covid pandemic के अंदर रशिया यूक्रेन वॉर, इस टाइप की जो चीज़ें होती हैं तो इमीडिएटली इफेक्ट नहीं मिलता है, ठीक है। इसको कहते हैं स्टिकी इन्फ्लेशन, जहाँ पे प्राइसेस फटाफट एडजस्ट नहीं होते हैं to the change in supply and demand, ठीक है, जिसकी वजह से परसिस्टेंट इन्फ्लेशन रहती है लॉन्ग टाइम तक, ठीक है। चलिए नेक्स्ट दोस्तों, यूरोपियन यूनियन ने trade and technology council setup किया है विद इंडिया। दोस्तों एक स्ट्रेटेजिक कोऑर्डिनेशन मैकेनिज्म होता है जिसमें कि जो दोनों पार्टनर्स होते हैं they tackle the challenge at the nexus of the trade, trusted technology and security, ठीक है जी। यानी कि दोनों पार्टनर कुछ जो चैलेंज होंगे वो ऑन the basis of उसको टैकल कैसे करेंगे, ट्रेड के बेसिस पे, टेक्नोलॉजी के बेसिस, सिक्योरिटी के बेसिस पे। दोस्तों इस स्कीम के अंदर यानी कि sorry trade and technology council के अंदर तीन वर्किंग ग्रुप हैं on the strategic technologies, digital governance and digital connectivity, green and clean energy technology, trade investment and resilient value chains, इनको एस्टेब्लिश किया गया है, ठीक है दोस्तों। दोस्तों technology and trade and technology council इसको को चेयर किया जाएगा इंडियन साइड से by minister of the external affairs, commerce and industry, communication, electronics and the IT. दोस्तों ये it is expected to facilitate the exchange of the critical technologies relating to an array of domains including artificial intelligence, quantum computing, semiconductors and the cyber security. ठीक है दोस्तों, तो चलिए यही मेरे को कुछ इंपॉर्टेंट current affairs लगे थे। बाकी इसके जो बेसिस है बैंकिंग वगैरह, बैंकिंग के दोस्तों अच्छे से पढ़ लेना, उसके क्वेश्चन आ सकते हैं। बाकी इसका जो बेस है इन्फ्लेशन वगैरह वो आप ने पढ़ना है, ठीक है, वो आपको पढ़ना पड़ेगा क्योंकि वो काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक बन जाते हैं इसमें। तो current affairs तो फिलहाल मुझे यही लगे इंपॉर्टेंट दोस्तों। तो चलिए सेशन हम ख़त्म करते हैं, अभी नेक्स्ट टाइम हम मिलेंगे आपसे दोस्तों एग्ज़ाम के बाद। तब तक के लिए I hope सबका एग्ज़ाम अच्छे से जाए and wishing you all the very best. तो चलिए दोस्तों बाद में मिलेंगे, टेक केयर।